StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके पसंदीदा प्लेटफॉर्म StudyIQ IAS पे। मैं प्रशांत तिवारी आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, हम करने वाले हैं pib का वीकली एनालिसिस। थर्ड वीक का ये अपना एनालिसिस रहने वाला है और आप सभी सारे के सारे सेशंस को इतना प्यार दे रहे हैं, उस सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और जैसा कि आप जानते हैं, जो pib है, Press Information Bureau, वो आपके एग्जाम में कई बार प्रीलिम्स से रिलेटेड फैक्ट यहां से डायरेक्ट पूछे जाते हैं, डायरेक्ट क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। तो आपकी ये परेशानी को दूर करने के लिए मैं पिछले एक साल से आप सभी के लिए pib के वीकली एनालिसिस को लेकर आ रहा हूं और ये हमारा दिसंबर का थर्ड वीक का क्या है, pib का वीकली एनालिसिस रहने वाला है। ठीक है, तो चलें आगे बढ़ते हैं फटाफट से। और इसकी पीडीएफ आपको कहां मिलेगी? पीडीएफ पर एक टेलीग्राम चैनल का नाम है प्रशांत तिवारी पीडीएफ, ये टेलीग्राम चैनल है। आप सभी इसको क्या करिए, ज्वाइन करिए और यहीं पर ही आपको इस सेशन की क्या है, पीडीएफ मिल जाएगी। ठीक है, और ये दोनों के दोनों मेरे सोशल मीडिया हैंडल है, इंस्टाग्राम और ट्विटर, आप मेरे साथ यहां पर भी कनेक्ट कर सकते हैं। और आगे बढ़ने से पहले दोस्त, आप सभी के लिए एक बहुत ही खास ये इंफॉर्मेशन है कि आप अगर 2024 के लिए तैयारी कर रहे हैं तो ये बेस्ट है आपके लिए। आप खुद सोचिए, 2024 का एग्जाम अगर मोटा-मोटा हिसाब लगाया जाए, डेढ़ साल अब रह गया, और अगर आप यूपीएससी की तैयारी के ऊपर में तवज्जो देंगे तो यूपीएससी का सिलेबस कंप्लीट करने के लिए आपको कम से कम कितना समय चाहिए, डेढ़ साल समय चाहिए ही होता है। इसमें मैं इंक्लूडिंग रिवीजन, देखिए एक चीज समझिएगा, आपकी यूपीएससी की तैयारी विदाउट रिवीजन कुछ भी नहीं है। आपकी यूपीएससी की तैयारी बिना आंसर राइटिंग के कुछ भी नहीं है। आपकी यूपीएससी की तैयारी बिना प्रीलिम्स के टेस्ट लगाए कुछ भी नहीं है। तो तैयारी के अंदर में इन सबको मैं इंक्लूड कर रहा हूं। तो इस कोर्स के अंदर में आपको, क्योंकि डेढ़ साल का समय है, तो बहुत डिटेल्ड वे में प्लान किया गया है कि आपको जीएस, चाहे वो प्रीलिम्स हो चाहे वो मेंस हो, उसका जीएस तो आपको मिले ही, साथ में ही मेरे दोस्त आपको प्रीलिम्स और मेंस की टेस्ट सीरीज भी मिले, हैंड रिटन नोट्स मिले, आपको करंट अफेयर प्रोग्राम के तहत में वीडियो, पीडीएफ सारी चीजें मिले, सब कुछ आपको यहां पर डिटेल्ड वे में मिलेगा। तो ये ऑफर आपके लिए सिर्फ और सिर्फ अभी ही क्या है, ये सीमित अवेलेबल है, जहां पर आपको मात्र सत्रह हजार चार सौ निन्यानवे रुपए में कोर्स मिल जाएगा। बस कोड क्या यूज करना है, P R T live code use करना है। और एक खास बात और, ये रेट जो है, ये जो ऑफर है, ये सिर्फ आज यानी कि थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक वैलिड है, उसके बाद में इसके प्राइस बढ़ जाएंगे। तो ये इंफॉर्मेशन थी क्योंकि बहुत सारे बच्चे इसके बारे में क्वेश्चन पूछ रहे हैं, लगातार मैसेज कर रहे हैं क्योंकि आज लास्ट डे है, तो मैंने सोचा इस वीडियो के अंदर में मैं आपको डिटेल में ये चीज क्लियर कर दूं। तो आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ने के समय पर सबसे पहला जो मैं आइटम आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं, ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स। चूंकि न्यूज में कई बार ये चीज आती रहती है, बहुत बार ये न्यूज में आता है कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल टू के तहत में हम जीरो हंगर की बात कर रहे हैं। जब हंगर इंडेक्स आता है, ग्लोबल हंगर इंडेक्स, तो हम कहते हैं कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल नंबर टू ये कहता है, हम जब पॉवर्टी की बात कहते हैं तो ये क्या है, वहां पर आपका सस्टेनेबल डेवलपमेंट नंबर वन पॉवर्टी की बात करता है। तो मुझे लगा एक स्लाइड के अंदर में ये सारी चीजें मैं आपके लिए लेकर आ जाऊं। कुछ गोल्स डिसाइड किए गए वर्ल्ड के अंदर में, ये सत्रह गोल डिसाइड किए गए कि इनको दो हज़ार तीस तक हमें अचीव करना है, जिससे हम पूरे के पूरे वर्ल्ड को ट्रांसफॉर्म कर सके। तो ये गोल है सत्रह। इनको याद करने का तरीका अपना हर किसी का अलग अलग हो सकता है। मैंने कई बार आपको बताया, इस बार भी बता रहा हूं। जैसे मैंने याद किया जीरो मतलब क्या है, नो पॉवर्टी, यानी कि गरीबी अगर नहीं होगी तो भूखा भी कोई नहीं रहेगा, यानी कि जीरो हंगर रहेगा। और अगर जीरो हंगर रहेगा तो उसके बाद में क्या, हेल्थ भी क्या रहेगी, सफिशिएंट, बढ़िया रहेगी। अब अगर हेल्थ अच्छी रहेगी तो एजुकेशन के अंदर में उनका दिमाग लग पाएगा, यानी कि क्वालिटी एजुकेशन मिल पाएगी। अब अगर किसी को एजुकेशन अच्छी मिली है तो ज्यादा चांसेस क्या है कि वो जेंडर इक्वालिटी की बात करेंगे, जेंडर बायसनेस की बात नहीं करेंगे। तो एक स्टोरी बनाकर मैंने ये पांचों पूरे के पूरे सीरियल में याद कर लिए। तो ऐसे कर लीजिए आप सस्टेनेबल डेवलपमेंट, क्योंकि यूपीएससी के अंदर में एक बार डायरेक्ट क्वेश्चन ये आ चुका है कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल फोर किसकी बात करता है, यूपी पीसीएस के अंदर में आ चुका है, स्टेट पीसीएस में, तो आप याद कर लीजिएगा। जैसे छह किसकी बात करता है, क्लीन वाटर एंड सैनिटाइजेशन की, अफोर्डेबल एंड क्लीन एनर्जी की सातवां, decent work and economic growth आठवां, नौवां क्या है, industry innovation and infrastructure triple I. उसके बाद में देखा जाए आपका रिड्यूस्ड इनइक्वालिटीज, फिर उसके बाद में सस्टेनेबल सिटीज, फिर उसके बाद में रिस्पॉन्सिबल कंजम्पशन एंड प्रोडक्शन, फिर क्लाइमेट एक्शन, फिर लाइफ बिलो वाटर, फिर लाइफ ऑन लैंड, फिर पीस जस्टिस, और उसके बाद में पार्टनरशिप। अब ये सत्रह अगर आपने याद कर लिए, इनको किसी भी तरीके से याद करो, ये इंश्योर हो जाएगा कि आपका एक क्वेश्चन तो कभी भी गलत नहीं होगा। और इनको याद करने से आपकी एक और बहुत बड़ी समस्या सॉल्व हो जाएगी। ये जो स्कीम्स, ये सब चीजें चलाई जा रही है ना, उनके बारे में आपको पता चल जाएगा उनके पीछे रीजन क्या है। कहीं ना कहीं ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल उनसे के साथ में क्या रिलेट करते होंगे। ठीक है, चलें तो पहला आर्टिकल देखें अगर, मतलब दूसरा आर्टिकल देखें तो माइनॉरिटी राइट्स डे, सीधा सीधा याद कर लीजिए कि 18 दिसंबर को हम माइनॉरिटी राइट्स डे के रूप में मनाते हैं। माइनॉरिटी राइट्स डे हर साल हम 18 दिसंबर को मनाते हैं। किसके द्वारा मनाया जाता है? नेशनल कमीशन फॉर माइनॉरिटीज के द्वारा, ठीक है। यूनाइटेड नेशंस ऑन ने 18 दिसंबर उन्नीस सौ बानबे को अडॉप्ट किया था एंड ब्रॉडकास्ट किया था, किससे रिलेटेड? इंडिविजुअल के right of ethnic religious minority से रिलेटेड, यानी कि 18 दिसंबर, जैसे हमने ह्यूमन राइट्स का देखा, देखा तो 10 दिसंबर इसीलिए चुना गया क्योंकि यूनिवर्सल डिक्लेरेशन, तो ऐसे ही यूनाइटेड नेशन के अंदर में दोस्तों 18 दिसंबर उन्नीस सौ बानबे को हमने अडॉप्ट किया था रिलीजियस, लिंग्विस्टिक, एथनिक राइट्स के बारे में इंडिविजुअल के, इसीलिए हम 18 दिसंबर को क्या माइनॉरिटी डे के रूप में मनाते हैं, ठीक है। कि इस, ये किस लिए? जागरूकता के लिए, अवेयरनेस के लिए, लोगों तक अपने मैसेज को कन्वे करने के लिए, ये सारी की सारी चीजों के लिए, ठीक है, अवेयरनेस के लिए इसको मनाया जाता है, ठीक है। तो intellectuals from six minority community, अगर आप देखेंगे मुस्लिम, सिख, क्रिश्चियन, बुद्धिस्ट, जैन और जोरास्ट्रियन, वो सभी के सभी आए। अभी आपसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि कौन कौन माइनॉरिटी के अंदर में, इसके अंदर में उन्होंने भाग लिया, स्कीम के बारे में उनको अवेयरनेस फैलाई गई कि कौन कौन सी स्कीम लागू की गई हैं, कौन कौन सी स्कीम के अंदर में क्या क्या और इंप्रूवमेंट करने की आवश्यकता है, ये सारी चीजें, एम्प्लॉयमेंट, एजुकेशन से रिलेटेड, ये सारी चीजें कही गई। तो आपके लिए मेन क्या है? माइनॉरिटी डे। नेक्स्ट है आपका इंडिया एनर्जी वीक, ठीक है, मोटा मोटा याद रख लीजिएगा। तो अभी क्या है, आ, जो इंडिया का फ्लैगशिप इवेंट है, एनर्जी इवेंट क्या है? इंडिया एनर्जी वीक IEW 2023, वो कहां पर हुआ? बेंगलुरु में ऑर्गेनाइज किया गया। कहां पर? बेंगलुरु के अंदर में। और इसके अंदर में क्योंकि ये वीक है, क्या है ये वीक है, तो इसके अंदर में बहुत सारे नंबर ऑफ इवेंट्स होंगे। अच्छा देखिए, एनर्जी से रिलेटेड मैंने PIB सेकेंड वीक में ही पढ़ाया, इसके अंदर ही पढ़ा रहा हूं। तो आप ये समझिए कि अभी जो हम एनर्जी यूज करते हैं वो मैक्सिमम क्या है, फॉसिल फ्यूल के द्वारा एनर्जी हम यूज करते हैं। और फॉसिल फ्यूल को जब हम बर्न करते हैं दोस्त, तो उसके कारण में ग्रीन हाउस गैसेस का एमिशन होता है। और ग्रीन हाउस गैसेस के एमिशन के कारण में दोस्त क्या होता है, ग्लोबल वार्मिंग होती है। तो इसलिए हम दूसरे तरीके की तरफ, जैसे मान के चलिए सोलर एनर्जी की तरफ जाना चाह रहे हैं। अगर इलेक्ट्रिसिटी आप यूज करते हो तो कोयले से जल के बनती है, गाड़ी के अंदर पेट्रोल और डीजल यूज करते हो, ठीक है, तो इसकी जगह पे दूसरी चीजें यूज करना हम शुरू करें, जैसे इलेक्ट्रिक व्हीकल यूज करना शुरू करें, एथेनॉल ब्लेंडिंग शुरू करें, कोशिश करें, सोलर, विंड, टाइडल एनर्जी, ये सारी चीजें यूज करें। तो ये मेन इसके रिलेटेड है। तो बहुत सारे इवेंट्स इस वीक के अंदर में होंगे और सबसे बड़ा क्या है, जैसे इवेंट देखिए डांसिंग चार्ज इलेक्ट्रिक व्हीकल्स, ठीक है, कि कैसे इलेक्ट्रिक व्हीकल का चार्जिंग स्टेशन, ऐसे बहुत सारे हैं, ग्रीनर फ्यूचर, ये सारी की सारी चीजें इसके अंदर में करी जा रही हैं, ठीक है। तो ये एक और चीज याद रखिएगा कि आप सभी जानते हैं कि जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी भारत के पास में है और आप एक और चीज जानते होंगे कि भारत पूरी तरीके से फोकस्ड है कि इंडिया की थीम, इंडिया का ब्रांड एंड इंडिया के इनिशिएटिव्स वर्ल्ड के सामने रखे जाएं। जैसे वर्ल्ड के सामने क्लाइमेट चेंज एक बहुत बड़ा इशू है, आप सभी जानते हैं कि वर्ल्ड के समय पर, इस समय पर वर्ल्ड के अंदर में क्लाइमेट चेंज से बड़ा इशू कुछ भी नहीं है। तो क्लाइमेट चेंज को लेकर लोगों में कैसे अवेयरनेस आए और लोगों के अंदर में यह कैसे पता चले कि भाई इंडिया क्या-क्या चीजें कर रहा है, तो जी ट्वेंटी का भी हम क्या करने वाले हैं, इस्तेमाल करने वाले हैं, ठीक है। जो टैगलाइन रहेगी ग्रोथ, कोलैबोरेशन, ट्रांजिशन, ये सारी की सारी चीजें हैं, ठीक है। तो ये प्लीज याद रखिएगा, और ज्यादा कुछ डिटेल में पढ़ने की जरूरत नहीं है, लेकिन एटलीस्ट ये चीजें याद रखिए, जैसे green hydrogen, biofuel, refinery, exploration, इन सबके अंदर में हम क्या परफॉर्म कर रहे हैं, हम कैसे आगे जा रहे हैं, हम क्या-क्या चीजें और इंप्रोवाइज कर रहे हैं, कहां-कहां इन्वेस्ट कर रहे हैं, कहां-कहां पर हम रिसर्च कर रहे हैं, कहां-कहां पर हम कोलैबोरेशन कर रहे हैं, कहां पर डेवलप्ड नेशन की कोलैबोरेशन की जरूरत है, कहां पर हम लीड कर रहे हैं डेवलप्ड नेशन को शोकॉज करने के लिए। तो ये सारी चीजें आपको यहां से पता चलेंगी, बस इससे ज्यादा नहीं। नेक्स्ट है आपका सुशासन वीक। आप सभी गुड गवर्नेंस डे कब मनाते हैं? गुड गवर्नेंस डे प्लीज याद रखिएगा 25 दिसंबर को हम मनाते हैं। हमारे परम श्रद्धेय अटल बिहारी वाजपेयी जी, पूर्व प्रधानमंत्री जी, उनका जन्म दिवस को हम क्या है 25 दिसंबर को, इसलिए हम गुड गवर्नेंस डे के रूप में मनाते हैं। तो 19 से लेकर 25 दिसंबर तक हम इसको सुशासन सप्ताह यानी कि गुड गवर्नेंस वीक के रूप में भी मनाते हैं। सेकंड ही है ये, पिछले साल फर्स्ट था, इस बार सेकंड है, ठीक है। तो प्रशासन गांव की ओर है, ये बहुत, या फिर प्रशासन गांव की ओर, यानी कि आप ये कह रहे हो कि जो गवर्नमेंट है, जो सिस्टम है, वो किसकी तरफ में, आपके रूरल एरिया में, विलेजेस की तरफ जा रहा है, ठीक है। वहां पर उनके जो इश्यूज हैं, उनकी जो परेशानियां हैं, उनको सॉल्व करने के लिए, ठीक है। तो ये बस इतना याद रखिएगा, ये कैंपेन फोकस किसके ऊपर में करेगा कि सर्विस डिलीवरी को कैसे इन्हांस किया जाए। अगर मान के चलिए किसी को कोई समस्या है तो उसको कैसे एड्रेस किया जाए, ये सारे के सारे इश्यूज इसके अंदर में डिस्कस किए जाएंगे, ठीक है। Campaign would focus on improving service delivery, redressal of public grievance across the district, ये सारी की सारी चीज इसके अंदर में करी जाएंगी, ठीक है। An exhibition on good governance practice will be launched, ये सारी चीजें होंगी, तो प्लीज याद रखिएगा। और मैंने आपको बता दिया गुड गवर्नेंस डे कब, 25 दिसंबर। और अच्छा, गवर्नेंस क्यों होना चाहिए? गवर्नेंस इसलिए होना चाहिए मेरे दोस्त क्योंकि आपको कोई भी अगर सुविधा मिल रही है।
वो ट्रांसपेरेंसी के साथ मिल रही है या नहीं मिल रही, वो चीज किसी अथॉरिटी के साथ में अगर आपके पास में आ रही तो क्या इसमें कोई करप्शन तो नहीं है, इसमें ट्रांसपेरेंसी है, अकाउंटेबिलिटी है या नहीं, एक्सेसिबिलिटी है या नहीं, अफोर्डेबिलिटी है या नहीं, ये सारी चीजें क्या करती हैं, गवर्नेंस का हिस्सा कहलाती हैं। कि यहां पर जो अथॉरिटी है, जो सरकार है, उसके पास में जो पावर है उनका यूज कर रहे हैं किस तरीके से, सिस्टमैटिक वे में, जुडिशियल वे में, किसके लिए, लोगों के लिए, यानी कि सिटीजन की भलाई के लिए। इसको हम बोलते हैं गुड गवर्नेंस, है ना। फॉर एग्जांपल आप किसी ऑफिस में अगर जाते हो तो अगर ऑफिस में आपने एप्लीकेशन कुछ लगाई है तो उसके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए कि हाँ भाई कब तक आपको ये इंफॉर्मेशन मिल जाएगी या कब तक आपकी एप्लीकेशन आगे पहुंच जाएगी। तो ये क्या है, गुड गवर्नेंस का एक बहुत बड़ा हिस्सा है। करप्शन को कम करना, ये भी गुड गवर्नेंस का बहुत बड़ा हिस्सा है। तो इसीलिए आप देखेंगे कि कई सारी स्कीम क्या करी जा रही है, direct benefit transfer, online transfer किया जा रहा है। जैसे आप देखेंगे कि कई सारी स्कीम को आप घर बैठे, आपका टाइम वेस्ट ना हो, आपके रिसोर्सेज वेस्ट ना हो, आप उसको घर बैठे एक्सेस कर सकते हैं। ये भी गुड गवर्नेंस का क्या है, हिस्सा है। ठीक है, तो प्रशासन गांव की ओर, ये क्या है, ये नेशन वाइड कैंपेन है जो पब्लिक ग्रीवांसेस हैं उनको सॉल्व करेगा आपके कहां पर, गांव यानी कि विलेजेस के अंदर। ठीक, हर स्टेट और यूनियन टेरिटरी, हर डिस्ट्रिक्ट में इसको लॉन्च किया गया है। ठीक है, स्पेशल कैंप लगाए जाएंगे हर तहसील के अंदर में, हेडक्वार्टर के अंदर में, समितिज में, जहां पर इनको सॉल्व करने की कोशिश की जाएगी। प्लीज याद रखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है। ठीक है, चले तो ये सारी की सारी चीजें हैं और आप वर्कशॉप भी रहेगी। आप एक और चीज बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम ये भी देखना चाहते हैं कि डिस्ट्रिक्ट लेवल पर 2047 पर, यानी कि जब हमें 100 साल हो चुके होंगे तो वहां पर क्या-क्या गवर्नेंस की प्रैक्टिसेस होनी चाहिए। तो ये जो विजन है हमारा डिस्ट्रिक्ट एट 100, जैसे हम भारत को कहते हैं कि 100 साल पर कहां पर होना चाहिए, इंडिया एट 75, फिर इंडिया एट 100, ऐसे ही गवर्नेंस के मामले में ग्रास रूट लेवल पर एक डिस्ट्रिक्ट के अंदर में वहां पर क्या-क्या चीजें डिजायरेबल हैं और क्या-क्या चीजें अचीव की जाएंगी, ये सब चीजें भी इसके अंदर में हैं। नेक्स्ट है आपका बायोडाइवर्सिटी कॉन्फ्रेंस कॉप 15। देखिए मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूं कई सेशन के अंदर में, 1992 के अंदर में एक समिट होती है जिसको हम रियो समिट भी बोलते हैं या फिर उसको हम रियो अर्थ समिट भी बोलते हैं। अर्थ समिट, रियो समिट, जो मर्जी आप उसको कहना चाहें। इसके अंदर में तीन डिसीजन लिए जाते हैं। एक लिया जाता है UNFCCC, climate change से रिलेटेड कन्वेंशन। किससे रिलेटेड? क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड। तो आप इसके बारे में पढ़ते हैं कॉप 26, कॉप 27, जहां पर ग्रीन हाउस गैसेस के एमिशन को कम करने की बात की जाती है, ग्लोबल वार्मिंग को कम करने की बात की जाती है, पेरिस एग्रीमेंट, सारी चीजें। एक और यहां पर क्या होते हैं, एक और कन्वेंशन होता है, कन्वेंशन ऑन बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी।
सीबीडी। तो उसी की मीटिंग हुई है ये। कौन सी आपकी ये कौन सी मीटिंग हुई है? पंद्रहवीं मीटिंग हुई है। कहां पर हुई है? कनाडा के अंदर में, मॉन्ट्रियल के अंदर में हुई है, ठीक है। तो इसको हम कॉप फिफ्टीन इससे रिलेटेड बायोडाइवर्सिटी से। 1992 में एक और चीज होती है, किससे रिलेटेड? डेजर्टिफिकेशन को रोकने के लिए, उसका भी एक कन्वेंशन, लीगली बाइंडिंग कन्वेंशन। तो ये तीन कन्वेंशन 1992 के अंदर में जो निकलते हैं, आउटकम निकलता है, ये भी याद रखिएगा exam के अंदर। तो इस वाले स्लाइड के अंदर फोकस है किसके? Convention on biological diversity. तो यूनिवर्स के अंदर में जो डाइवर्सिटी है बायोलॉजिकल, फ्लोरा फौना, जीव जंतु, पेड़ पौधे, इन सब के अंदर में उनको कैसे प्रिजर्व किया जाए, क्योंकि पूरा विश्व जो है एक फूड वेब है, यानी कि हर कोई किसी ना किसी के ऊपर में इंटरडिपेंडेंट है कहीं ना कहीं जाके। भले ही आपको लगता हो कि इस समय पर मेरा इस कीट पतंगे के साथ क्या लेना देना, लेकिन वो कहीं ना कहीं जाकर आप अगर देखेंगे पूरे फूड वेब साइकिल के अंदर में तो इंसान के साथ लेना देना है। मैं एक एग्जांपल दे रहा हूं। तो फूड वेब को कैसे बचाया जाए, तो उस डाइवर्सिटी को कैसे बचाया जाए, ऐसा ना हो कि आप रिसोर्सेज का ऐसे यूज करें कि बायोडाइवर्सिटी जो है ये खत्म हो जाए। तो उसके लिए कॉप फिफ्टीन मीटिंग हुई, वहां पर हमारे गए, और कहां पर हुई है? मॉन्ट्रियल, कहां पर? कनाडा के अंदर में, ठीक है, प्लीज याद रखिएगा। और इसके अंदर मेन फोकस इसीलिए किया गया कि जो पार्टीज हैं उनको क्या करना पड़ेगा, और ज्यादा फोकस्ड वे में अप्रोच के साथ काम करना पड़ेगा। एक यहां पर वो भी लिया गया क्या, thirty by thirty, thirty by thirty आप कह सकते हैं, यानी कि तीस percent of land and sea, उसकी बायोडाइवर्सिटी को हमें क्या करना है, बचाना है, उसको हमें प्रिजर्व करना है, ठीक है। क्या करना है, उसे हमें प्रिजर्व करना है। कब तक? दो हज़ार तीस तक। तो थर्टी बाय थर्टी ये टारगेट है, प्लीज इसको भी क्या करिएगा, नोट करके रखिएगा, exam में ये चीज पूछी जा सकती है, ठीक है। क्लियर है यहां तक किसी को कोई डाउट? ठीक है, तो ये हमने कहा कि हमें कंजर्व करना है बायोडाइवर्सिटी को, प्रिजर्व करना है कब तक? दो हज़ार तीस तक। तो थर्टी बाय थर्टी ये टारगेट प्लीज याद रखिएगा, exam में पूछा जा सकता है। डेवलपिंग कंट्रीज, डेवलप कंट्रीज कैसे कोऑपरेट करेंगे, क्या चीजें करेंगे, सारी की सारी चीजें हैं, ठीक है। तो ये सारी की सारी चीजें हैं जिनको आप सभी के सभी क्या करेंगे, नोट करके रखेंगे, ठीक है। तो ये चीज आपको सभी को याद रखना है। कॉप फिफ्टीन किससे रिलेटेड है आपका? कन्वेंशन ऑफ बायोडाइवर्सिटी, इससे रिलेटेड है, ठीक है। कहां पर हुआ? मॉन्ट्रियल। नेक्स्ट है आपका आईएनएस मोरमुगाओ, आप सभी जानते होंगे, बहुत बड़ा एंशिएंट का एक पोर्ट भी है, कहां पर है? गोवा के अंदर में, है ना। तो ये हमारा क्या है, आईएनएस मोरमुगाओ, ये क्या है, मिसाइल डिस्ट्रॉयर है। क्या है, मिसाइल डिस्ट्रॉयर है। और बहुत बड़ी मतलब हमारे लिए कैपेसिटी है कि इंडियन ओशन रीजन जो है हमारा, वहां पर हमारी जो मारक क्षमता है उसको क्या करेगा, ये इंक्रीज करेगा, हमारे डिफेंस की जो स्टैब्लिशमेंट है उसको और ज़्यादा क्या करेगा, आगे की तरफ लेकर जाएगा। इसको डिजाइन किसने किया, वॉरशिप डिजाइन ब्यूरो जो इंडियन नेवी के अंदर में काम करता है। और इसको कंस्ट्रक्ट किसने किया, माजागांव डॉक शिप बिल्डर ने इसको मुंबई वालों ने किया है, ठीक है। तो आप सभी के सभी जानते होंगे कि ये क्या है, आत्मनिर्भर कैंप हमारे जो, क्योंकि ये क्या है 75% इंडिजिनसली क्या है डेवलप्ड है। क्या है, इंडिजिनसली इसको 75% भारत के अंदर बनाया। अब आप जानते हैं कि हम मेक इन इंडिया, आत्मनिर्भर भारत, इसके ऊपर में कितना ज्यादा फोकस्ड है इस समय पर, ठीक है। तो ये बहुत बड़ी चीज है और मैंने ऑलरेडी बताया कि मोरमुगाओ क्या है, आपका पोर्ट भी है गोवा के अंदर में, ठीक है। तो बस याद रखिएगा इस चीज के बस खाली, ठीक है। One of the most potent warship to have been constructed in India, it measures 163 metre और 70 मीटर इसकी ब्रेथ है, ठीक है। और ये क्या है, it is named after the historic port city of Goa. Please याद रखिएगा, इससे ज्यादा और कुछ करने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट है आपका हनुक्का फेस्टिवल। क्या है, हनुक्का फेस्टिवल। तो आप सभी के सभी समझ ही गए होंगे नाम से ही किससे रिलेटेड है, इसराइल से रिलेटेड है। तो इसमें हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी ने क्या करी है, इसको आ, फेस्टिवल ऑफ लाइट्स भी बोला जाता है। तो Hanukkah also known as festival of lights, ये क्या हुआ, इवनिंग ऑफ ट्वेंटी फिफ्थ से शुरू हो चुका है, ठीक है। हिब्रू मंथ ऑफ किसलेव उसके अंदर में मनाया जाता है, ठीक है। तो प्लीज याद रखिए, ये कब, इस बार कब पड़ा है, एटीन दिसंबर को पड़ा है, ठीक है। और कब खत्म होगा, ट्वेंटी सिक्स दिसंबर को ये खत्म होगा। तो बस इतना याद रखिएगा हनुक्का फेस्टिवल किससे रिलेटेड है। नेक्स्ट आर्टिकल है आपका क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स, कि क्लाइमेट चेंज के जो इश्यूज हैं उसमें कंट्रीज कैसा परफॉर्म कर रही हैं। तो भारत ने अच्छा परफॉर्म किया है, यानी कि क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड। पहली बात तो इस रैंकिंग को, इस इंडेक्स को रिलीज कौन करता है, सबसे पहला पॉइंट तो आपको ये देखना है कौन रिलीज करता है। इसको आप प्लीज नोट करके रखिएगा कि German Watch, New Climate Institute and Climate Action Network International, ये तीनों के तीनों मिलके क्या करते हैं, इसको रिलीज करते हैं, पहली बात। और क्या करते हैं ये 59 कंट्रीज प्लस में यूरोपियन यूनियन के अंदर में एनालिसिस करते हैं कि क्लाइमेट चेंज को लेकर कौन सी कंट्री अच्छा परफॉर्म कर रही है। अब अच्छा परफॉर्म करने का मतलब क्या, ग्रीन हाउसेस गैसेस के एमिशन को कौन रोक रहा है। दूसरा अगर देखा जाए अच्छा परफॉर्म करने का मतलब और क्या, कि कौन से नेशन के अंदर में ऐसी पॉलिसीज बनाई जा रही हैं जो क्या करेंगी, ग्रीन हाउस गैसेस के एमिशन को कम करेंगी, ये सारी चीजें, ठीक है। तो क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स 2023 की जो रैंकिंग है, प्लीज इसको नोट कर लीजिएगा, इंडिया की कितनी है, आठ रैंक है। क्या है, आठ रैंक है। क्या है, आठ रैंक है। तो ये चीज याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है।
तो India is among the top five performer, कि हम अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, यानी कि हमारे जो पॉलिसी हैं, हमारे जो डिसीजन हैं वो अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं और हम क्या है टॉप फाइव परफॉर्मिंग कंट्रीज के अंदर में है। और हम अगर देखा जाए तो जी ट्वेंटी के अंदर में बेस्ट परफॉर्मेंस है हमारी, ठीक है, जी ट्वेंटी नेशंस के अंदर में। और इंडिया की रैंकिंग क्या है, एट्थ है इस बार के हिसाब से देखा जाए। नेक्स्ट है आपका civil aviation sector. Civil aviation sector तो मैंने आपको पिछले उसमें बताया था उड़े देश का आम, उड़े देश का आम नागरिक। अब आप ये सोचिए कि हमारे देश के अंदर में हम जब देखते हैं तो हमें ट्रेन की कनेक्टिविटी नजर आती है, वो भी अब तो खैर फिर भी बढ़िया। जो एयरपोर्ट है, जो एयर की कनेक्टिविटी है, ये कहा जा रहा है कि पिछले आठ साल पहले जब हमने बहुत ज्यादा फोकस किया, सत्तर साल में सत्तर एयरपोर्ट बने थे बस, और पिछले आठ साल में पिचहत्तर नए एयरपोर्ट बन चुके हैं। यानी कि हम रैपिडली कनेक्टिविटी को इंक्रीज कर रहे हैं। और देखिए सिविल एविएशन जो सेक्टर है इसके अंदर में जब तक लोग ज्यादा ट्रैवल नहीं करेंगे, क्योंकि इसकी कॉस्ट अच्छी नहीं है, कॉस्ट बहुत ज्यादा लग रही है, प्लस में क्या हो रहा है कि रीजनल कनेक्टिविटी नहीं, आपको कहीं जाना है तो ट्रेन तो आपके बिल्कुल पास तक पहुंचाएगी रेलवे स्टेशन, इसके लिए आपको पहले फिर उसके बाद में चार घंटा ट्रेवल करके जाओगे, तो ये बहुत बड़ा इशू है। और इसके कारण में टूरिस्ट डेस्टिनेशन और टूरिस्ट जो हमारे यहाँ पर देश में आते हैं उनके ऊपर में भी असर पड़ता है। तो बहुत सारे स्कीम चलाई गई, जैसे एक सबसे पहला स्कीम कि न्यू एयरपोर्ट्स बनाने हैं ज्यादा से ज्यादा, ठीक है। फिर उसके बाद में कहा गया कि इंडियन कॉमन सिटीजन उसके लिए अफोर्डेबल बनाया जाए, तो उसके लिए उड़े देश का आम नागरिक 2016 के अंदर में इसको लॉन्च किया गया था, ठीक है। इसके अंदर में कहा गया कि भाई साहब कनेक्टिविटी तो प्रोवाइड करनी है, प्लस में जो क्या नाम है, अब कनेक्टिविटी कैसे प्रोवाइड करोगे, जो एग्जिस्टिंग एयर स्ट्रिप्स हैं, एयरपोर्ट हैं, उनको आपको रिनोवेट करना है, उनको एनेबल करना है, ठीक है, उनको ऑपरेशनल करना है, और जो नए जगह पर कहीं पर भी नहीं वहां पर नए क्रिएट करना है, जिसके कारण में कनेक्टिविटी हो सके, ठीक है, और टीयर टू टीयर थ्री सिटीज के अंदर में अफोर्डेबल प्राइस में जा सके। ऐसी देखेंगे आप कृषि उड़ान, ये भी शुरू किया 2020 के अंदर में, जहां पर इंटरनेशनल और नेशनल रूट को ओपन किया गया कि आप एग्रीकल्चर प्रोड्यूस को क्या कर सके, उसके थ्रू ट्रांसपोर्ट कर सके। तो ये चीजें हैं सारी की सारी, आपको ऑलरेडी मैं बताऊं कि न्यू एयरपोर्ट्स हम ओपन कर रहे हैं, प्राइस के ऊपर में कैप इसलिए लगा रहे हैं कि लोग ज्यादा से ज्यादा क्या कर सके, ट्रैवल कर सके। हम कोशिश कर रहे हैं कि नए नए रूट को ओपन करें। अब जैसे आपने देखा होगा मोपा, गोवा के अंदर में अगर ये एयरपोर्ट ओपन होता है तो क्या होगा, वहां पर गोवा का जो ऑलरेडी आप जानते हैं गोवा की पूरी जीडीपी, मैक्सिमम जीडीपी किसके ऊपर में डिपेंडेंट है, टूरिज्म के ऊपर में, तो उसको भी क्या मिलेगा, फर्दर बूस्ट मिलेगा, ठीक है। तो बस इतना याद रखिएगा, इससे ज्यादा और कुछ करने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट है आपका यू ट्वेंटी। आप सभी जानते हैं जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी भारत के पास में है, तो उसी के अंदर में हमने एक कॉन्सेप्ट शुरू किया अर्बन ट्वेंटी, यू ट्वेंटी, ठीक है, कि भारत की प्रेसिडेंसी के अंदर में यू ट्वेंटी यानी कि अर्बन ट्वेंटी, इसको हम होस्ट करेंगे आ UNESCO world heritage city Ahmedabad के अंदर में। यू ट्वेंटी साइकिल होगा जिसके अंदर में हम कौन कौन उसके अंदर में होंगे आपके सी फोर्टी यानी कि climate forty, United Cities and local government, U C L G, two international non government, ये सभी के सभी इसके अंदर भाग लेंगे, ठीक है। तो मेन ऑब्जेक्टिव क्या आप ये समझिएगा कि अर्बन एरियाज में, सिटीज के अंदर में कैसे वे ऑफ लिविंग को ईज किया जाए, कैसे वहां पर जो ट्रांसपोर्टेशन है उसको सस्टेनेबल बनाया जाए, कैसे जो एनर्जी की डिमांड है उसको कम किया जाए, कैसे वहां पर जो लिविंग स्टैंडर्ड है उसको इंप्रूव किया जाए, ठीक है। तो ये चीजें याद रखिएगा, कहां पर, अहमदाबाद के अंदर में होगा, सिटी के शेरपाज इसके अंदर में भाग लेंगे, ठीक है। और उसके बाद थीम, थीमेटिक डिस्कशन होने शुरू होंगे। तो आपसे सिर्फ ये पूछ लिया जाए यू ट्वेंटी क्या है, तो यू ट्वेंटी आपको पता होना चाहिए जी ट्वेंटी के अंदर में ही ये किससे रिलेटेड है, सिटीज से रिलेटेड है, ठीक है, क्लियर है, प्लीज याद रखिएगा। कहां पर हो रहा है, अहमदाबाद के अंदर में हो रहा है। तो सी फोर्टी जैसा मैंने आपके साथ जिक्र किया, सी फोर्टी एक ग्रुप है जिसको हम क्लाइमेट फोर्टी भी बोलते हैं। ये क्या ग्रुप है, दो हज़ार पांच में जो लंदन के मेयर हैं केन लिविंगस्टोन, उनके द्वारा शुरू किया गया, ठीक है। इसके अंदर फोर्टी मेंबर, ठीक है। तो दो हज़ार छह के अंदर में इसको नाम मिला C forty, since it had forty members that year, ठीक है, क्लियर। तो अर्बन एरिया के अंदर में अर्बन डेवलपमेंट इशू, अर्बन के अंदर में क्लाइमेट इशू, अर्बन के अंदर में एरिया में सस्टेनेबल इशू, अर्बन एरियाज के अंदर में एनर्जी एफिशिएंसी का इशू, ये सारी चीजें इसके अंदर में क्या है, डिस्कस की गई है, ठीक है, क्लियर है। तो आई थिंक ये बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर होना चाहिए। तो C forty cities climate leadership group is a of 97 cities. आप देखिए हर जगह पर सिटीज का ही जिक्र हो रहा है कि ग्लोबल इकोनॉमीज के अंदर में सिटीज का क्या रोल है, सिटीज का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है ग्रीन हाउस गैसेस के एमिशन के अंदर में भी। तो अगर क्लाइमेट चेंज की आप बात करते हो तो सिटीज अगर अच्छा परफॉर्म करेंगी क्लाइमेट चेंज के अंदर में तो सारी जगह पर ये चीजें होंगी, ठीक है, क्लियर है। तो ये सब चीजें हैं। तो यू ट्वेंटी क्या करने वाला है, कैसे करने वाला है, ये सारी चीजें ऑलरेडी हम मतलब बस इतना याद रखिएगा कि यू ट्वेंटी किससे रिलेटेड है, जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी। तो U twenty one of the engagement group of G twenty provides a platform for cities from G twenty countries to facilitate discussion on various important issues. Simple सरल भाषा में समझा दिया था, वही डेफिनेशन है कि अर्बन एरियाज के अंदर में क्या क्या डेवलपमेंट इश्यूज हैं, अर्बन एरियाज के अंदर में इन जी ट्वेंटी कंट्रीज के अंदर में क्या क्या और ज्यादा इंप्रूवमेंट किए जा सकते हैं। तो वहां पर डिस्कशन, वहां पर idea sharing, knowledge sharing, financing, mobility, इन सब इश्यूज को क्या है डिस्कस किया जाएगा, जिससे वहां पर रहने वाले लोगों की क्या हो, जो लाइफस्टाइल है वो क्या हो, इंप्रूव हो, ठीक है। ये सारी की सारी चीजें और कुछ नहीं। अगला है पेयजल सर्वेक्षण।
सर्वेक्षण का मतलब आप समझ ही चुके होंगे कि आपको क्या करना है, रिव्यू करना है, सर्वे करना है। क्या सर्वे करना है? तो ये ministry of housing and urban affairs ने शुरू किया है क्या, पेयजल सर्वेक्षण, जहां पर वो चेक करेंगे कि क्वालिटी और अमाउंट ऑफ वाटर जो लोगों को दिया जा रहा है वो कैसा है, क्या क्वालिटी का वाटर दिया जा रहा है, ठीक है। तो इस ये असेसमेंट जो है water utility service, sewer connection, used water utility service, वो health of water bodies, water bodies जो है उनका कंडीशन कैसी है, इन सब ब्रॉड कैटेगरी के ऊपर में 485 सिटीज के अंदर में क्या किया जाएगा, सर्वे किया जाएगा, सर्वे किया जाएगा। और आप सभी जानते हैं वाटर एंड वाटर की क्वालिटी डायरेक्टली लिंक्ड है किससे, हेल्थ सिस्टम से। इवन अगर वाटर रिसाइकलिंग, वाटर से रिलेटेड इश्यूज को हम सही से हैंडल करने लग जाएं, ठीक है, तो एक और बहुत बड़ी समस्या को हम सॉल्व कर सकते हैं, क्या, एम्प्लॉयमेंट वाला भी इशू हम सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो प्लीज याद रखिएगा, with inclusion of citizen perception survey a citizen drive accountability system will be established. और एक्चुअल में हमारे देश के अंदर वाटर लेवल का क्या इशू है, वाटर की क्वालिटी के क्या इश्यूज हैं, इस सर्वे के माध्यम से हमें पता चलेंगे, ठीक है, क्लियर है। और ऑलरेडी मैंने सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात करी कि जब हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट सिक्स की बात करते हैं तो वहां पर क्या है, इसी से रिलेटेड वाटर सिक्योरिटी से रिलेटेड इशू देखा जाता है। तो पेयजल सर्वेक्षण के बारे में अगर देखें तो आप, ये क्या है, ministry of housing and urban affairs के द्वारा इसको लॉन्च किया गया है, ठीक है। और बस यही है, it will serve as monitoring tool and accelerator for AMRUT mission. तो अमृत मिशन क्या है, अमृत मिशन क्या है, अमृत की फुल फॉर्म है Atal mission for rejuvenation and urban transformation. कि जो आपका अर्बन एरिया है वहां पर सीवेज सिस्टम कैसा है, वाटर ट्रीटमेंट प्लांट कैसे हैं, उनको रिजुवनेट करना है अर्बन एरियाज को, उसके लिए स्कीम को शुरू किया गया था, ठीक है। इससे ज्यादा और कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं है, बहुत लिमिटेड मतलब वीकली इसके अंदर में थे आर्टिकल, बट जो भी थे जो फैक्चुअल थे मैंने आपके साथ में डिस्कस कर लिया। आई होप आप सभी ने सेशन को एंजॉय तो किया ही होगा। और आगे बढ़ते हैं। और दोस्तों आज ये जो इन्फॉर्मेशन है ये आप सभी के लिए है कि अगर आप 2024 में यूपीएससी की तैयारी करना चाहते हैं तो इस कोर्स में एनरोल करिए। बहुत ही बेहतरीन और शानदार कोर्स है, आपको बहुत ज़्यादा हेल्प इससे मिलने वाली है। लेकिन कोड क्या यूज़ करना है, पीआरटी लाइव कोड ही आपको यूज़ करना है। क्या करना है, पीआरटी लाइव कोड ही आपको यूज़ करना है। तो टेलीग्राम पर प्रशांत तिवारी पीडीएफ नाम का टेलीग्राम चैनल है, इसको ज्वाइन करिएगा। ये यूजर नेम है, यहाँ पर इसकी आपको पीडीएफ मिल जाएगी। So thank you so much, अपना ध्यान रखिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए। मिलते हैं अगले सेशन में। बाय बाय, टेक केयर दोस्तों, जय हिंद।
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।